पहले आपने जो स्वागत किया भारत जोडो न्यार यात्रा का जो आपने जारकंड में पिछले छे दिनों के लिए यात्रा का स्वागत किया जो आप यात्रा में शामिल हुए जो आपने यात्रा को उर्जा दी पियार दिया इसके लिए मैं आप सब को दिल से धन्यवाद कर ना चाहता हूं यात्रा में हम 6-7 गंटे आपके बीच में आते हैं और आपकी बात सुनते हैं आपके दिल में जो है वो समझने की कोशिश करते हैं और 15-20 मिनट हम ऐसे बाशन से आपकी बात करते हैं मतलब आपकी मन के बात सुनने हम 7-8 गंटे लगाते हैं अपनी मन की बात रखने के लिए हम 15 मिट लेते हैं तो आपके दिमाग में एक सवाल होगा कि भारत जोड़ो यात्रा की जरूरत क्यों पड़ी तो सबसे पहले मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि यह यात्रा हमने करी क्यों और दो यात्रा क्यों की एक कज्ण्या कुमारी से कश्मीर और दूसरी मनिपूर से महराष्ट्रा क्योंकि हमें लगा कि देश में 10 बीजे पी ने अरे सेस ने नफरत कम महूल फैला रखा है हिंसा का महल महूल फैला रखा है और एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ाते हैं एक जात को दूसरी जात से लड़ाते हैं आदिवासी को किसी और से लड़ाते हैं एक भाषा को दूसरी भाषा से लड़ाते हैं तो हमने सोचा कि प्रेस तो हमारी बात उठाती नहीं है आप जानते हो कि प्रेस वाले अदानी जी के लिए काम करते हैं बड़ के बीच में आकर हम आपको जोड़ने का काम करें और आपके जो मुद्दे हैं आपके जो समस्यां हैं उनके बारे में हम बुलें तो ये लक्ष था पहली भारत जोड़ो यात्रा बहुत सफल रही और लोगों ने हमें का देखिए आप कन्या कुमारी से कश्मीर चले तो जारक क्या होगा और इस्ता क्या होगा हमारे जो गाओं है वहां से तो आप निकले ही नहीं तो इसलिए हमने मन बनाया कि दूसरी यात्रा मनिपुर से शुरू करेंगे और महराष्ट्रा तक वह यात्रा जाएगी और ज्ञारकंटी बीच में से निकलेगी और इसलिए मैं आज आ दो-तीन चीजें ज्ञारकंट की जनता ने अलग-अलग भरक्वों ने मुझे बताई अभी में आदिवासी गाउं से आरहा हूँ वहाँ पे हमने आदिवासी महिलां से बात की और उन्होंने हमें बताया कि पूरे ज्ञारकंट में पूरे देश में आदिवासियों से उनकी जमीन छीनी जा रही है किसी ना किसी बहाने से अंत में ये होता है विकास का नाम लिया जाता है सड़क बनाने का नाम लिया जाता है मगर अंत में आदिवासी को पता लगता है कि उसकी जमीन हडपली गई है या किसी NGO को पकड़ा दी गई है या किसी अरब पती आंदानी जैसे व्यक्ति को पकड़ाई दी तो ये आदिवासियों का सबसे बड़ा मुत्भा है उन पे केस लगा दिये जाते हैं इसी अभी कुछी देर पहले एक NGO की जमीन है वहाँ पे आदिवासियों की जमीन छीन ली उनको कॉंपनसेशन तक नहीं दिया और उनकी जमीन लेकर NGO में डाल दी उन व्यक्तियों से मैं मिला फिर अपसर में अपसर से मिला और पहले अपसर मुझे कहते हैं देखिए ये तो ग्रामसवा की जमीन थी तो फिर उन्होंने मुझे कागस दिखाया जो व्यक्ति की जमीन गई उसने कागस दिखाया तो फिर मैंने अपसर से कहा भईया ये आप बताओ ये क्या कागस फरजी है ये व्यक्ति जूट बोल रहा है क्या कहतें नहीं जूट तो नहीं बोल रहा है तो फिर मैंने बोला फिर ग्राम सबा की जमीन है नहीं इसी की जमीन है तो ये पूरे जारकर्ण में पूरे जहां भी आधिवासी लोग हैं वहां भी ये हो रहा है हमें कानून लाए थे पैसा कानून था दो कानून है एक पैसा कानून एक जमीन अधिकरण कानून जमीन आधिकरन कानून में साफ लिख लिक्टा गया है कि ग्राम सभासे बिना पूछे जमीन नहीं ली जासकती और अगर जमीन ली जाएगी बहिए नारे मत लगेगे अगर जमीन ली जाएगी तो मार्के ट्स रेट से चार गुना जादा पैसा दिया जाएगा और अगर मज़े की बात सुनिए अगर जमीन ली गई और पांच साल में उस जमीन का प्रयोग नहीं किया गया तो वो जमीन वापिस दी जाएगी अब जारखंड में लाकों एकर जमीन ली गई है पिछली सरकार ने ली थी लैंड बैंक बनाया उसका कोई प्रयोग नहीं किया तो यहां के आदिवासियों ने मुझे कहा और सही कहा कि पांच साल हो गए यह जमीन अब वापिस जानी चाहिए हमें वापिस मिलनी चाहिए कि इसका कोई प्रयोग नहीं हुआ तो यह एक आदिवासियों के सामने सबसे बड़ा मुद्दा है दूसरा मुद्दा समाजिक नहाए का मुद्दा आज कल क्या है रेजर्वेशन में पचास परसेंट का कैप लगा रखा है आप जानते हो पचास परसेंट से जाधा रेजर्वेशन देश में दिया नहीं जा सकता अब किसी को नहीं मालूम कि हिंदुस्तान में किस वर्ग की कितनी अबादी है अगर मैं आपसे पूछू यहाँ पे पिछड़े वर्ग के लोग हैं आदिवासी वर्ग हैं दलित लोग हैं अगर मैं आपसे पूछू भाईया मुझे बताओ इस देश में पिछड़े वर्ग के कितने लोग हैं यहाँ पे कोई जवाब नहीं दे सकता दे सकता है बताओ कितने लोग हैं पिछड़े वर्ग के देखो आँकड़ा नहीं किसी को मालूम मैं आदिवासी का पूछू गलित का पूछू जेनरल कास का पूछू किसी को कुछ कुछ नहीं मालूग है अब आप मुझे बताइए कि कहा जाता है कि देश में 8% आदिवासी है 15% दलिट है आठ और पंद्रा कितना हुआ तेश कहा जाता है 50% ओबीसी वर्ग है कितना हुआ 73 हो गया अब 73 परसेंट आबादी है तो 50% लिमिट क्यों है बात समझ आई अब आदी 75% की है अब वो भी पक्का नहीं मालू हो सकता है 55% निकल आए ओबीसी का हो सकता है आदिवासी जादा हो यह किसी को नहीं मालू तो सबसे पहला काम अगर हम समाजिक नयाय की बात करते है तो यह पता लगाना है कौन से वर्ग की कितने लोग है और किसके पास कितना धन है सभी बात आदिवासी 8% है देश का कितना धन उनके हातों में है यह सबसे बड़ा देश के सामने सवाल है हो क्या राय हिंदुस्तान के सबसे बड़े अरग पती आप किसी भी स्टेट में चले जाओ मैं नागालेंड अरुनाचल असाम मेगाले ये नागालेंड जारखंड बिंगॉल सडक पे चलाओं हर प्रदेश में अदानी जी को कहीं न कहीं कुछ न कुछ दिया जा रहा है यहां पे अदानी जी को जमीन दी गई जमीन किस से ली गई आदिवासियों से ली गई और जमीन किसको गई अदानी जी को गई तो पूरा और पूरा जमीन का ट्रांसफर हो रहा है पिछणों से आदिवासियों से दलितों से गरीब जनरल कास के लोगों से और सीधा अरब कि बैंक अकाउंट में जमीन जा रही है तो ये पता लगाने की जरूरत है इस देश के जो धन है वो किसके हाथ में है क्योंकि ये तो हम मानने को त्यार नहीं है कि देश का पूरा का पूरा धन एक दो परसेंट लोगों के हाथ में हो आप मानने को त्यार हो क्या अगर अगर अगर मानने के लिए तियार हो जाता हूं कि बिल्कुल नहीं मान सकते इह कैसा हिन्दुस्तान है कि यहां पे क्रोणों लोग रहते हैं और पूरा का पूरा धन पांच, दस, पंद्रा, बीस, पचास लोगों के हाथ में है और बाकी लोग भुगे मर जाए बाकी लोगों को ना शिक्षा मिले ना स्वास्त मिले ना अधिकार मिले जमीन चीन ली जाए ऐसा हिंदुस्तान पता नहीं आपको चाहिए मुझे तो नहीं चाहिए तो होगा क्या मैं आपको दो तीन आकड़े देता हूँ हिंदुस्तान की सरकार को 90 लोग चलाते हैं आप जानते हो यह 90 लोग कौन है आम जनता नहीं चलाती हिंदुस्तान को बहुए गल्थ फेहमी में मत हो आप अभी कौन कुछ दूसरी दुनिया में हो आम जनता इस देश को नहीं चला रही है अगर आम जनता इस देश को चलाती यह देश कहां का कहां पहुँच जाता इस देश को 90 I.S. ओफिसर चलाते हैं दिल्ली में आपके घर में बजेट है ना आपके घर में पैसे आते हैं आप निल्ले लेते हो ना कितना पैसा किस चीज में जाएगा मतलब आप घर को चलाते हो आपके घर में 20,000 रुपए आते हैं आप कहते हो पांच हजार रुपए मेरे खाने में जाएंगे पांच हजार रुपए मैं बच्चों की पढ़ाई में लगाऊंगा जो भी आप ये निन ले लेते हो तो आप घर चला रहे हो वैसे ही हिंदुस्तान का बजेट है करोणों लोग GST से देश को पैसा देते हैं यह आपने जैकेट पेन रखा है कितने का लिया आपने जोर से बोलो 2100 का इसमें GST कितनी दी 18% GST दी आपको पता भी नहीं लगा आपने GST दे दी 18% है ना अब आप एक बताओ अगर ये जैकेट अगानी खरीटता तो वो कितनी GST देता एक GST देता है जितनी आप दे रहे उतनी वो देगा आपकी आमदनी कितनी है 40,000 जो भी है उसकी आमदनी कितनी है अर्बों में वो आप जितना टैक्स क्यों दे रहा है यह अन्या हुआ न कोई कोई आदिवासी गरीब आदिवासी शर्ट खरीद रहा है वो 18% दे रहा है उसी शर्ट को अधानी खरीद रहा है वो भी 18% दे रहा है तो जेब में से आपके जेब में से GST का पैसा जा रहा है वो जो है 90 लोग वो निर्ने ले रहे हैं कि पैसा कहां खर्चोगा अभी ठ़र जाविया अभी मुझे बात खतम करने दो फिर जो बोलना बोलना तो ये 90 लोग निर्णे लेते हैं कि बजट का पैसा कहा जाएगा यहां पे हस्पताल लगेगा तो ये 90 लोग निर्णे लेंगे कि भाईया हिंदुस्तान के स्वास के बजट में हमें इतना पैसा डालना है अब मेरा आपसे सवाल है आपने मुझे बताया ओबिसी 50 परसेंट दलित 15 परसेंट आदिवासी 8 परसेंट कितना हुआ 73 हो गया 73 हो गया अब आप मुझे बताओ अब आदी पिछणों की 50 परसेंट वो 90 अबसर में से पिछणे कितने तीन 50 परसेंट आबादी जो है बजेट का निर्ने कितना लेते हैं अगर मान लों हिंदुस्तान की सरकार ने 100 रुपे खच किये तो यह जो 50 परसेंट वर्क के लोग हैं यह कितने रुपे का निर्ने लेते हैं 5 रुपे का दलित कितने रुपे का निर्ने लेते हैं एक रुपे का और आधिवाजी कितने रुपे का निर्ने लेते हैं दस पैसे का तो पहच्च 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 परसेंट लोग साब 6 परसेंट का निर्ने लेते हैं तो यह पता लगाना है कि किसकी अवादी कितनी है आपको कभी चोट लगी है आपको चोट लगी कभी किसी के टांग तुटी यहाँ पर आपके तुटी तुटी है तो आप हस्पताल गए डॉक्टर ने आपको क्या बोला नहीं पहले बोला वहिया एक काम कर इसका एक्सरे करा तो उसने बोला इसका एक्सरे करा आप गए आप मशीन पर लेटे आपने अपना पैर ऐसे रखा उसने आप पे वो लाइट लगाई और फिर उसने बटन दबा बाहर कमरे के गया फिर उसने बटन दबाया और आपका एक्सरे आ गया पिर डॉक्टर ने का हाँ भाया टांग तूटी आपकी मतलब इलाज से पहले एक्सरे की तरवरत है एक्सरे के मिना हिलाज तो ही नहीं सकता तो जाती जनगरना जो है देश का एक्सरे है मैं चाहता हूँ मैं चाहता हूँ कि दूद का दूद पानी का पानी हो जाए दूद का दूद पानी का पानी हो जाए हमें पता लग जाए किसकी कितनी अबादी है और कितना धन किसके हातों में है सीधी जबाद अब जैसे ही मैंने ये बात बोली नरेंदर मोधी जी बोलते है कि बाई और बेनो हिंदुस्तान में सिर्फ दो जात है क्या बता बहिया हिंदुस्तान में सिर्फ दो जाते हैं क्या तो जब मैंने जाती चन्गन्ना की बात की वो कहते हैं बहिया सिर्फ दो जाते हैं अच्छा अब सुनो कौन सी जात एक गरीब है और एक अमीर है अब मेरा मोदीशे से सवाल भहिया अगर सिर्फ दो जात है तो हर भाशन में आप अपने आपको ओबी से क्यों करते हो ये तीसरा जात का से उठा ले आया तो वो नहीं चाहते कि आदिवासियों को दलितों को पिछणों को गरीब जनरल कास के लोगों को माइनॉरिटीज को अल्पसंक को उनका हग मिले क्यों को चाहते हैं कि जो अरबपती हैं जो उनके खास है उनको पूरा का पूरा धन दिया जाए और होगा क्या आप मेंसे कोई कहएगा हाँ ठीक है भाईया तो दे दिया तो क्या हुआ आप मेंसे दो तीर लोग ये भी सोच सकते हैं कि ठीक है भाईया धन दे दिया अंबानी को दे दिया अदानी को दे दिया तो क्या मैं बताता हूँ आपको जितना धन उनको जाएगा उतना कम रोजगार पैदा होगा तो यह जो सब यहां सब युवा कड़े ना आपको रोजगार नहीं मिलने वाला वो चाइना का माल यहां बेचेंगे चाइना से माल खरीदेंगे यहां बेचेंगे आप चाइना के माल के लिए पैसा दोगे रोजगार कहां बनेगा हिंदुस्तान में चाइना में चाइना में आप अपने जूते के नीचे देख लो शर्ट के पीछे देख लो फोन के पीछे देख लो मेट इन चाइना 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 सब्जेगे मगर अगर छोटे उद्योगों की मदद की गई यहां smaller media मुद्योगों की मदद की गई और made in India सचमुच में किया जाए तो फिर जारकंड में सब लोगों को रोजगार मिल सकता है तो मैं चाहता हूँ मैं चाहता हूँ मैं चाहता हूँ दो चीज़े दो तीन चीज़े सबसे पहले मैं चाहता हूँ कि आज से 7-8 साल बार आप अपनी शर्ट के पीछे देखो उसके पीछे लिखा हूँ made in जहारकंड और फिर आप देखो कि आप पूछो भाईया ये कहां बन रही है शर्ट और यहाँ पे एक फैक्टरी हो यहाँ गाउं में जो लोग है वो उस फैक्टरी में काम करें गाउं से लोग उस फैक्टरी को चलाएं management में हो आप जानते हो अदानी जी की company में पिछले लोग कितने हैं दलित कितने हैं आदिवासी कितने जानते हो एक नहीं है आप उनकी management की list निकालो आपको उसमें एक OBC नहीं मिलेगा एक दलित नहीं मिलेगा एक आदिवासी नहीं मिलेगा जमीन आपकी जारी है GST आपका जा रहा है अदानी जी को bank loan मिलता है ना कहां से मिलता है सरकारी bank से मिलता है ना सरकारी bank का पैसा कहां से आता है अपने जैब में देखो यहां से आ रहा है टैक्स से आ रहा है तो आप टैक्स दे रहे हो आप पैसा दे रहे हो आप अधानी ची को अपनी जमीन दे रहे हो उनकी कंपनी में आपका एक आदमी नहीं है उनकी कंपनी में उनके मित्र हैं उनके खास लोग हैं और आप बेरोजगारी और भूग के रास्ते पर चलते जा रहे हो इसलिए हमने निया यात्रा निकाली इसलिए हमने भारत जोड़ो यात्रा में निया इशब जोड़ दिया कि लोगों को पता होना चाहिए कि इस देश में किस प्रकार का अन्याए हो रहा है समाजिक अन्याए आर्थिक अन्याए महिलाओं के खिलाफ अन्याए किसानों के खिलाफ अन्याए श्रमिकों के खिलाफ अन्याए पांच अन्याए हो रहे हैं तो यह मैं आपसे कहना चाहता थ जैसे ही हमारी सरकार आएगी दिल्ली में जाती जनगर्ना देश का एक्सरे हम करवा देंगे तो मैं आप सब का दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं आपने यात्रा को सफल बनाया आपने नफरत के बाजार में महबत की लाकों दुकाने खोल दी और यही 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 आपका यही आपकी हिस्ट्री है यही आपका इतिहास है दिल से आप लोगों का धन्यवाद नमस्का जेहन्त कर दो